अलहीं जोन यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं मैं मुहमद मस्रूर आलम दोस्तों आज का वीडियो बहुत खास है बिना इसकी यह पूरा वीडियो देखे मैंने पहले वीडियो में घर की वाइरिंग के बारे में बताया था जिसे आप लोग ने बहुत पसंद भी किया कमेंट भी किये सेयर भी किये इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूं दोस्तों आज मैं यह वीडियो अपने सब्सक्राइबर के डिमांड पर बना रहा हूं लोगों को पाइपिंग के बारे में जानकारी लेना था कि इसे किया कैसे जाता है उसका क्या तरीका है यूट्यूब पे तो हजारों वीडियो मिलेंगे आपको पर मुझे उम्मीद है कि इससे भेटर आपको यूट्यूब पर ना मिलेगा तो चलिए आप लोग मैं एक डाइग्राम के माधियम से जो है बताने की खोशिस करूंगा ताकि आप लोग आसान तरीके से समझ सकते किस तरह से जब बिल्डिंगों में या घरों में छटों पर जो पाइपिंग किया जाता है तो उसका क्या तरीका होता है उसमें क्या समान लगता है उसे किस तरह से जो डालने का तरीका है उस सारा चीज जो है मैं इस वीडियो में आपको समझाने की कोशिस करूंगा दोस्तों इस वीडियो के बटन के बगल में बेल की गंटी है उसे आप नोटिफिकेशन के लिए ओन कर ले ताकि आप के पास में अलहिंज उनकी जो भी वीडियो आई वह आपके पास में सीधे पहुंच सके तो चलिए आपका वक्त ज्यादा खराब किये विगर में वीडियो सुरू करता है तो दोस कि आपको बताता हूं कि यह मास्किंग टेप मैं इसे बना के दिखाया हूं कि मास्किंग टेप जो सेलो टेप जो बोलते हैं जो चोड़े वाले आते हैं दो इंच तीन इंच चार इंच के आते हैं वह टेप है एक पीवी सी टेप है यह फैन बॉक्स है जिसमें छे होले होत यह और यह पीवीसी पाइप है 25 mm का यह पीवीसी सॉल्वेंट गम है जो पाइप को दूसरे पाइप से जॉइंट करने में इसका इस्तेमाल किया जाता है यह सॉकेट है यह कपलिंग जो भी कहिए इसे कॉलर भी कहा जाता है यह बैंड है यह फोर बेज एक्सन है यह तो आप समझ गया है तो मैं दूसरा आपको जहाएं बता रहा हूं तरीका सबसे पहले दोस्तों वाइरिंग करने से पहले आपको रूटिंग करना पड़ता है और किस तरह से पाइपिंग लेके जाना है किसकी जगह में उसके लिए आपको जो है पहले डिसाइड करना पड़ता है तो मैं रूटिंग का तरीका बता रहा हूं रूटिंग होता क्या ह Ist do in रूटिंग मिनमेशी कि आपको प्रूप के मिला आना है कहां कैसे जिएक द वाल के जेद्ञियम बनारे है यह ऊपर सेंट्रिंग किया हुआ है टीक है यह वाल है तो पाइपिंग लगाया ज़ल Guض यहां पर आपको रेट कलर की सिंबल दिख रही है ठीक है इसे आप जो है फैन बॉक्स माल लीजिए इस पर आपको पाइप कनेट करके चारो तरफ लाना है ठीक है और इसे ड्रॉप डाउन करना है चारो तरफ यह ब्लॉक इट जो है उसे तोड़ के सेंट्रिंग और इट के बीच में सेंट्रिंग और इट के जो लाइनिंग है उसके पास में कॉर्णनर से भीतर की तरफ मतलब कि अपने रूम के अंदर के तरफ फोड़ के बैंट को कि ड्रॉप डाउन करना है ठीक है इसमें फिर पाइप लगेगी और फिर कप्लिंग लगेगी यह आपका कि फैन बॉक्स भी हो सकता है यह जैक्सन बॉक्स भी हो सकता है ठीक है वह आपके उपर में कि क्या आप लगा रहे हैं आप किस जगा लाइन दे रहे हैं ठीक है में यहां बता रहा हूँ आपको जेकोटा यह बॉक्स लकाइए उसके बाद में पाइप लगे высок as निगेगेKो यह चोटा डुपडा पाइप著 के यह कि मैं आप Communist इसलिए बता रहा हूँ कि इसमें आपको आसानी होगे समझने के लिए क्योंकि मेरे वीडियो देखने वाले बहुत से लोग नए हैं जिन्हें कुछ जानकारी है नहीं हमने जानना है कि आखिर होता कई से एक तो मैं रूत आपको बता दिया ठीक है सबसे आसान तरीका में बत आपको समझने के लिए अलग नॉर्मल इसी तरह से घर बनाया जाती है या अलग अलग बनाती है उससे मतलब नहीं है थरीका सब सेम होता है कि जैसे कि ये बालकनी है कि ये किचन है किदर चिल्डरन का बेड्रूम है यह अच्छा यह अच्छा ये आपका किचन के बाहर डाइनिंग रूम होता है यहां खाना खाते है यह मास्टर बेड्रूम है चिजरी मेन बेड्रूम होता है इसके शिप साथ में उस रूम में ही टॉट डेच्छ रोटेच्ग होती है देखे आप टॉछी कि यह हौल गूं मेन इंट्रेंस है उसके बाद में राद है यह पैसेज है यह जगा इस पैसेज से आप मास्टर बेड्रूम में जा सकते हैं हॉल में जा सकते हैं common bedroom में भी आ सकते हैं इस toilet को भी यूज़ कर सकते हैं चिल्डर बेडरूम के तरब भी जा सकते हैं और आप बाल को नहीं के तरब भी आ सकते हैं ठीक है तो सबसे पहले तो यह बताओं कि common bedroom, children bedroom, hall, master bedroom और आपका dining room यहां पंके होते हैं इस जगह में पंके लगे होते हैं इसलिए यहां फोर फैन बॉक्स देंगे ठीक है आपके toilet में बालकनी में इन सब जगह में पंके नहीं उतने होते हैं क्योंकि इसके space कम होती है इसलिए कीचन में भी जो है ceiling पे फैन ही लगा सकते हैं ठीक है सबस्क्राइब पैसेज में भी जो है और रूट करना है इसका भी इसका भी इसका भी इस इसका भी इसका भी रूट करना होगा और इसे इसे रूट कर देना है रूट करने का भाद में ये distribution box बबी बॉक्स डिक है यह simple तरीका है और गाओं में या छोटे मतलग के सहरों में इस तरह के वाईरिंग नहीं करते हैं लोग अतपटा से कर देते हैं लेकिन वह ज्यादा प्रषानी होती है सबसे असान तरीका यह है जिक कि डिवी वोक्स में सब के लिए एक सेपरेट पाइप डालना एक मैंने आगे आखे आपको बताया है फैन्बोक्स लेकर आने का थे डिवी बॉक्स दे डायुर्ट एक लाना है ओड़ियूं क्राइब बालकुनी में इसी से जल बालकुनी में आज को अ इस्स से जो आपको जो है यह सब पाइपे दिख रही है यह सरक्यथ है है इसे मेद सब्सक्रीरिक लिए notion आप लुटी है तक समझ रहे है कि यह सब पाइप आसमें 2 कि ए शरकुट यह है आपको मरजी किया आप बोट इस तरफ लगाई यह से असतर लगाई इस तरफ कहीं भी आप लगाई है अल्ग होती है गेट के अधार जूआ कर सकते हैं फाइपिंग के बारें जानका ही देज़ रहा हूं मैं पाइपिंग करी में बता रहा हूं यह देना अब यहां पर टॉइलेट है टॉइलेट के पास में इधर एक इधर ड्रॉपडाउन की है पाइप के यहाँ पर आपका जैक्सन है यह ग्रीन वाले लाइड ने जितनी दिख रहे हैं वह जैक्सन है जैक्सन बॉक्स है ठीक है यहाँ डीवी से अब दो सरकिट आएगी एक सरकिट यहाँ जो बोर्ड के तरब में डायरेट लाइं चले जाएगी दूसरा सर्वीट आएगा आपके यह टॉड़ेट के लिए दूसरा उसमें आएगी तो सरकीट होता क्या है सरकीट में न्यूटरल फेस और अर्थ होता है अर्थ हमेंशा बोड में कि फाइब पिन सौकेट बोलिए या थ्री पिन सौकेट बोलिए सबसे ऊपर वाला जो मोटा पीन वाला जो पिन होता है उस पे लगता है जो ग्रीन वाला ही पार होता है और रेड और ब्लैक वो तो आको मालू में वो न्यूटरल फेस है फेस जो है रेड है तो इसमें से दो सरकीटे आएंगे एक यहां उतर जाएगा और दूसरा इधर नहीं उतारने के बजाए इसी इसे लेके इसमें जाएगे फिर यहां उतर जाएगे सेम इसी तरह से इन सबों में भी जो है दो सरकीट आएगे इसमें भी एक सरकीट जाएगी जो इधर उतारी है इधर कहीं इधर इसलिए सर्कुट अलग अलग दिया जा रहा है डीवी बोक्स से अगर माल लिजे कि यह बालकॉनी में सॉट सर्कुट अगर हो तो डीवी में से मैं से वी उस्लाइन का ही सिर्फ कटे मांगे और विल्डिंग का ना कटे तो अगर इस रूम में जो सॉट सर्कुट हुआ है इसमें तो सिर्फ यहां का एम सिबी कटे यह लाइन नहीं कटेंगी ठीक है इसलिए सेप्रेट सरकुट उसी तरह से लाना है ठीक है आगे तो आप समझ गया है ठीक है आप लोग इस तरह से करके देखिए इसमें कोई भी दिक्कत आपको नहीं हो गए और दोस्तों अगर आपको कुसी तरह से ही है जिसमें मैं ब्लॉग लिखता हूँ अब उस पर भी जो है जाकर गूगल प्लस से कि फॉलो कर सकते हैं मुझे वो है अलहीं जोन डॉट ब्लॉग इसपोर्ट डॉट कॉम ओके दोस्तों मैं वीडियो को ज्यादा लंबा ना करते हुए इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप लोग के यह वीडियो बहुत अच्छे रगए ठीक है और आप लोग इस वीडियो को सेर ला